बिस्मिल्ला रख्मान रख्म, 2014 का नुमेरिकल नंबर 2 है और 2011 का नुमेरिकल नंबर 10 है एक्जेक्टली सेम है दोनों नुमेरिकल, यह मैंने उसका डेटा लिखा हुआ है, इसको मैं आप से डिसकस कर लेता हूँ देखें, नुमेरिकल के अंदर हो आप से कह रहा है, एक रेक्टेंगुलर बार ओफ आयरेन इस 2 सेंटिमेटर बाइ 2 सेंटिमेटर अब मुझे बताओ, 2 सेंटिमेटर मल्टिप्लाइबाइ 2 सेंटिमेटर तो यह तो एरिया बन गया ना अगर आप करते हो तो आपको अपसे एरिया आयाता है, 4 एक्सपोनेट माइनस 4 मीटर स्कॉर यह आपका कैलकुलेटर हो सकते है, इसको इस तरह दिखाए, 0.004 तो यह आपके पास एरिया की वैल्यू आ गई, उसके बाद वो कह रहा है जो लेंथ है उस बार की वो 20 सेंटिम है, तो 20 सेंटिमेटर हैं हमें मिटर में चाहिए, तो यह बन जाएगा 0.2 मीटर, वो कह रहा है कि रिजिस्टन्स आप बताईए, मालूम करके बताईए कि 500 डिगरी सेंटिग्रेट पर कितनी हो गई, तो मैंने जिस तरह थियोरी में आप से डिसकस किया था, कि रिजिस्टन होती है, तो यह values हमें दी हुई है, तो अगर हमें R500 मालूम करना है, तो हमारे पास formula क्या बनेगा, बड़ी सीदी सी बात है, अभी formula बना रहे थे हैं, हमने थियोरी में पढ़ रखा है, कि हमारा formula होता है, RT is equals to R0, 1 plus alpha multiply by T, याद आप लोगों को, अगर यह बाद ठीक है, त is equals to R0, 1 plus alpha की value मुझे given है, 0.0052, तो मैं इसको लिखने जा रहा हूँ, 0.0052, multiply by, और मैंने कहा था, R के साथ T, यानि जो temperature दिया, वही T यहाँ पर लिखा हुआ है, तो अगर यह 500 है, तो आप किसे multiply करोगे, 500 से, इसको नाम दे तो equation number 1 का, अब देखो, यह bracket तो पूरी already solve है, 500 है, यह एक number है, plus 1 करके, यह पूरी bracket solve है, all you need is the value of R0, यानि resistance R0 का मतलब है, 0 degree पे, तो अगर आपने theory की वीडियो देखी है, तो यह भी कोई problem नहीं है आपके लिए, आप जानते हैं कि R0 क्या होता है, हम यह formula apply करते हैं, R equals to rho L upon A, याद है आपको, और मैंने गाता है, यह formula यह आपको resistance बता दे, कौन से temperature पे, 0 degree के उपर, so this is equals to rho की value, already exam में आपको given होती है, यह रही rho की value, 11 exponent minus 8, तो इस rho की जगवा मैंने लिखा, 11 exponent minus 8, multiply by length, length आपको उसने दी हुई है, 20 centimeter, जिसको हमने meter में किया तो 0.2 बन गया था, agreed, upon area, वो भी already मैंने उपर calculate कर चुका हूँ, area यह उसने जो दिया हुआ, 0.0004, ठीक है, तो मैंने लाके यहां पर put कर दिया, 0.0004, तो इस सब को मैं calculator में रखके value को solve करता हूँ, तो मेरे पास R0 की value आ जाती है, और यह जो R0 की value है, यह मेरे पास बनती है, 0.1234, और 55 ohms, यह जिसको scientific notation के अंदर हम लिख सकते हैं, 5.5 exponent minus 5 ohms, तो यह हमारे पास R0 की value आ गई, बस जनाब इस R0 की value को उठाईए और equation number 1 में यहां put कर दीजे, आगे यह numerical calculator के हवाले हो गया, आराम से आप 500 की value निकाल सकते हैं, तो आपने कहा, so equation number 1 implies that R500 is equals to 5.5 exponent minus 5, यह मैंने किसकी value रखी है, R0 की value रखी है, ठीक है, यह ही मेरे पा R5252, multiply by temperature given है, 500 है, इस पूरे को calculator में रखें, आपके पास answer आ चुका है, तो R500 का जो answer आपके पास, वो आपके पास आया, 0.1230198 ohms या जिसको आप scientific notation में 1.98 exponent minus 4 ohms कहेंगे, ठीक है, यह हमारे पास answer आ चुका है, this is my answer, मेरे खाले इंतिया है, यह सान numerical है